Hello friends, welcome back to our channel Explainer Angel. Friends, आज मैं इस ड्रामे के PART-4 का एक्सप्लेनेशन करने वाली हूं। अगर आपने अभी तक इसके पिछले पार्ट्स को नहीं देखा तो जल्दी से जाएं उन पार्ट्स को देखें, फिर इस पार्ट को शुरू करें, क्योंकि कहानी बहुत शानदार होने वाली है। तो चलिए बिना देर किए आपको लेकर चलते हैं एक्सप्लेनेशन की तरफ। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको ऐसी शानदार कहानियां टाइम से मिलती रहें। कहानी वहां से शुरू होती है जहां से PART-3 का एंड हुआ था। हम देखते हैं सूची को, जो कि काफी परेशान होती है कि ली ने ये बात नोटिस कैसे कर ली, सारे एक्सीडेंट एक ही तरीके से हो रहे हैं। ये बात वो जू को बताती है, जिस पर जू कहता है कि वो सारी चीजों का पता लगा लेगा, इस बारे में उसे परेशान होने की जरूरत नहीं है। जिसके बाद सूची कहती है कि उसे शीशी के अबाउट कुछ शक है कि सारे एक्सीडेंट में उसका हाथ है और उसका कोई हेल्प कर रहा है, क्योंकि इतने बड़े कांड एक लड़की अकेले कैसे कर सकती है। यहाँ तक कि उसने डॉक्टर को भी खरीद लिया था, ये तो मैंने अपनी आंखों से देखा था। हालांकि उसके पास ना ही इतने पैसे हैं और ना ही इतनी अकल, जरूर किसी का सपोर्ट है जो कि तुम्हें जल्द ही पता लगाना होगा। जिस पर जू कहता है कि वो सबकी जांच करके गुनहगार को मजा चखाएगा। ये कहकर उसे इत्मीनान दिलाता है। अब हम ली को देखते हैं, जिसको ये बात पता चलती है कि सूची के दादा का आज बर्थडे है, जो कि बड़े धूमधाम से सेलिब्रेट कर रहे हैं। यह सुनकर वो एक बड़ा सा गिफ्ट लेकर शिव परिवार में जाता है, जिसके साथ शीशी भी होती है। अब ये लोग जब पार्टी में जाते हैं तब सबके जबान पे सूची से रिलेटेड बातें सुनते हैं, जो कि वो सब कह रहे होते हैं कि आज शू इस कंपनी की ऑनर बनेगी। ये सब सुनकर ली और शीशी हैरान हो जाते हैं। शीशी ली से कहती है कि उसने उस ओल्ड मैन को फंसाया है, तभी यहाँ तक बात पहुँच गई, वरना इतनी बड़ी पोस्ट कोई कैसे दे सकता था। खैर ये लोग इस बात से अनजान थे कि वो सूची के दादा हैं। तभी ली को सूची मिस्टर शू के साथ आती हुई नजर आती है, लेकिन सू को ये बात पता नहीं थी कि मिस्टर सू सूची के दादा हैं, इसलिए वो काफी गलत समझ लेता है और गुस्से में सूची के पास जाता है, उसके हाथ को पकड़कर किनारे पर ले आता है और उसे बहुत बुरी भली बातें सुनाता है, जिस पर सूची उसे एक थप्पड़ भी लगा देती है और कहती है कि जितना बुरा वो उसे समझ रहा है, सूची उतनी बुरी है नहीं, फिर वो इतना गिरा हुआ उसे कैसे समझ सकता है। तभी यहाँ पर शीशी आ जाती है, जिस पर सूची टोन करती है, क्योंकि शीशी कहती है कि वो जल्द ही ली के साथ सगाई करने जा रही है। शीशी की ये बात सुनकर सूची यहाँ से जाते वक्त ये कहकर जाती है कि जब मैं नहीं खुश रही इसके साथ तो तुम कैसे रहोगी। जिसके बाद शीशी ली के हाथ को पकड़कर कहती है कि वो हमेशा एक दूसरे के साथ रहेंगे और उनमें कभी भी कोई गलतफहमी नहीं आएगी। उसकी इस बात को सुनकर मिस्टर ली शीशी के हाथ को झिड़कते हुए कहते हैं कि उसने उसे कब सगाई करने की बात कही, जिस पर शीशी कहती है कि उसने ये बात तो सिर्फ सूची को जलाने के लिए कहा था। खैर अब सूची अपने दादा के पास आती है, जहाँ पर दादा सबके सामने ये ऐलान करते हैं कि आज से शू ग्रुप की मालिक सूची बनेगी। ये बात जब ली सुनता है तब वो सबके सामने आता है और गुस्से में सूची का हाथ पकड़कर फिर से किनारे पर ले जाता है, जहाँ पर सूची कहती है कि जब उसका तलाक हो गया है तब वो उसे इतना परेशान क्यों कर रहा है, जिस पर ली कहता है कि वो शू परिवार की बेटी है, उसने ये बात क्यों छिपाई। जिस पर सूची कहती है कि क्या वो उसे अनाथ समझ रहा था, उसने तो बस इसलिए शादी की थी क्योंकि कॉलेज टाइम में जब बहुत सारे लड़के उसे परेशान कर रहे थे तब ली ने ही उसे बचाया था, इसलिए सूची को उससे प्यार हो गया था और अपने घर वालों के खिलाफ जाकर वो उसे शादी कर ली थी। और वो सू परिवार से है, ये बात उसने इसलिए नहीं बताया जिससे कि ली को डर ना लगे। फिर ये भी कहती है कि तुमसे शादी करके मुझे अपने घर से रिश्ते को तोड़ना पड़ा क्योंकि वो तुमसे शादी करने के खिलाफ थी, लेकिन ली तुम तो किसी काबिल नहीं थी, शीशी से मिलकर तुमने हमें बर्बाद कर दिया और अब शीशी को भी बर्बाद करोगे। सूची ये सब कह ही रही होती है कि तभी यहाँ पर जू आ जाता है जो ये सब सुन रहा होता है। अब ली सूची को सॉरी बोलता है, जिस पर वो कहती है कि उसे सॉरी नहीं बोलना चाहिए क्योंकि अब उसका तलाक हो गया है। फिर ये कहकर जाती है, उम्मीद है कि अब तुम हमें दोबारा से परेशान नहीं करोगे। उसे जाता देख ली उसे रोकना चाहता है, लेकिन तभी उसे जू रोक लेता है। इस तरह इन लोगों में झगड़े होने शुरू हो जाते हैं, जिसकी आवाज़ दादाजी सुन लेते हैं। वो यहाँ पर आते हैं और कहते हैं कि मेरे जीते जी तुम इस घर में कैसे मारपीट कर सकते हो। अब ये बात सुनकर दोनों ही अपने अपने रास्ते पकड़ लेते हैं। अब कुछ देर के बाद ली दादा के पास जाता है और उनसे कहता है कि वो उसे एक चांस देते हैं, लेकिन दादा उसे फौरन ही जाने के लिए कहते हैं, जिस पर ली कहता है कि ये मेरे और सूजी के बीच का मामला है, उससे एक बार उसे बात करने दिया जाए। लेकिन दादा उसकी कोई भी बात नहीं सुनते, जिसके बाद वो चला जाता है। अब उसके पीछे जू को जाना पड़ता है क्योंकि दादा ने उसे भेजा होता है। जहाँ पर जू देखता है कि ली के पास शीशी आती है और कहती है कि उसने शू फैमिली की टेंशन को बढ़ा दिया। फिर उसे बहाने बहाने से बात किए जा रही होती है क्योंकि सामने ही बैठी सूची होती है जो कि वाइन के ग्लास को हाथ में लिए घूंट घूंट उतार रही होती है। तभी जू की नजर सूची पर पड़ती है जो उसे अपने साथ चलने के लिए कहता है और कार में बिठाकर कहीं घूमने का प्लान होता है, लेकिन तभी यहाँ पर ली आ जाता है जो कि इन लोगों को रोक लेता है। फिर यहाँ पर इन लोगों के बीच काफी बहस होती है। ली कहता है कि वो इतनी घमंडी है कि सॉरी बोलने के बाद भी उसने उसे माफ नहीं किया। फिर ये कहकर वो उसे फिर से माफी मांगता है और कहता है कि हमारे साथ चलो। तभी शीशी आती है जो कि ली के हाथ को पकड़ लेती है और कहती है कि मैं खो जाऊंगी, मुझे डर लग रहा है। वो ऐसा इसलिए कर रही थी जिससे कि उसे सूची अगर एक बार माफ भी कर दे तो शीशी को देखकर वो ना कर सके। अब ऐसा ही होता है, सूची को शीशी को देखकर गुस्सा आ जाता है। वो कहती है अब उसके पास बात करने जैसा कुछ भी नहीं है। दोबारा से उसे ली परेशान ना करे, वरना शू परिवार और ली परिवार में युद्ध की शुरुआत हो जाएगी, जिसे संभालना तुम्हारे लिए मुश्किल होगा। ये सुनकर शीशे उसके कदमों में गिर पड़ती है कि ऐसा नहीं करें। ये सब देखकर ली को काफी बुरा लगता है। वो शीशे को उठाता है और कहता है उसे ऐसे घमंडी इंसान के पैरों में गिरने की जरूरत नहीं है, वो भी इतने घमंडी इंसान के जिसे अपने पैसों पर घमंड है। फिर ली कहता है कि मैं तुमको बुरा समझता था, यही ठीक था। जब अच्छा समझकर माफी मांगा तब हमें तुम्हारी बुराई दिख गई। अच्छा हुआ कि मेरा तुमसे तलाक हो गया। तुम्हें अपने शू परिवार की ताकत का बड़ा घमंड है, लेकिन हमारी ताकत के आगे तुम्हारा शू परिवार कमजोर पड़ जाएगा। तभी फिर से सोचे उसके जुल्म के किस्से छेड़ देती है कि जब वो खुद को पावरफुल समझता था तब उसने भी उस पर कितना जुल्म किया था। अब जब वही मैं कर रही हूँ तो क्यों बुरा लग रहा है? क्या तुम भूल गए उस रात को जब आधी रात को घर से निकाल कर चौखट पर सारी रात रुलाया था? मेरे हालात पर तुम्हें जरा भी तरस नहीं आया था। उसके बाद तुम्हारी माँ ने भी कितना मुझ पर जुल्म किया। तुम तो हमेशा दूसरों के कहने पर आते थे और मुझे बहुत ही सताते थे। ये सब सुनकर शर्म की वजह से ली की नजरें झुक जाती हैं। फिर वो कहती है कि इतने दिन शादी के हो गए थे लेकिन कभी एक खुशी नहीं मिली। फिर सोची शीशी की तरफ नजर उठाते हुए कहती है कि तुमको मैं नहीं छोड़ूंगी क्योंकि तुम मेरे बच्चे की कातिल हो। वो परेशान सी सूची को देखने लगती है और अपनी गलती की माफी मांगने लगती है और यहीं पर इस पार्ट का एंड हो जाता है। अब अगले पार्ट में हमें इसके आगे की कहानी का पता चलेगा जो कि आपको इसी चैनल पर जल्द ही मिलेगा। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें जिससे कि वीडियो अपलोड होते ही सबसे पहले आपके पास पहुंचे। फ्रेंड्स, ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।